New Safar channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप एजुकेशन जॉब करियर से रिलेटेड वीडियो अपलोड होता है। कृपया चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दीजिए। इस वीडियो में बात करने वाले NPCIL के रिक्रूटमेंट के बारे में। यहाँ पर देख सकते हैं safety supervisor का जानेंगे इस वीडियो में सैलरी, syllabus और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट नहीं बचेगा। कोई बचता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। तो इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है, सीधे Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर सभी चीज़ें के सभी अपडेट, एक एक सवाल का जवाब वहाँ पर मिल जाएगा आपको। लाइव डिस्कशन कर सकते हैं आप लोग, सभी चीज़ें मिल जाएगा। तो पूरी प्रोसेस जानेंगे इस वीडियो में, तो कृपया वीडियो के अंत तक बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो आपको ये सब देख करके घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, हम एक एक करके आराम से समझा देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं safety supervisor scientific assistant C का पोस्ट कोड है, इसका पोस्ट का नाम है scientific assistant C safety supervisor. उसके बाद से नंबर वन पे यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि बताया गया minimum fifty percent marks in diploma in engineering या बीएससी। आप लोग बीएससी या इंजीनियरिंग किए हैं तो आप लोग फिफ्टी परसेंट मार्क्स कम से कम होना चाहिए, पचास परसेंट नंबर होना चाहिए। नंबर दो में बताया गया कि औद्योगिक संरक्षण, यहाँ बताया गया कि one year diploma and certificate in industrial safety. यदि आप लोग इंडस्ट्रियल सेफ्टी से किए हैं डिप्लोमा तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में। यहाँ पर देख सकते हैं थर्ड नंबर में बताया गया कि candidate should have four year or relevant experience after the obtaining requirement qualification. मतलब आप लोग का क्वालिफिकेशन के बाद से चार ईयर का कम से कम आप लोग का एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद से यहाँ पर बताया गया कि स्टार करके कि जैसे कि यहाँ पर दिखेंगे देखेंगे ऊपर डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग ऊपर स्टार बनाया गया है। तो जो लोग डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग किए हैं तो उन लोगों को क्या आवश्यकता है कि जैसे इंजीनियरिंग मतलब diploma in engineering should be आप three year duration after SSC HSC, मतलब दसवीं या बारहवीं के बाद तीन थ्री ईयर डिप्लोमा आप लोग का मांगा गया है। मतलब बहुत लोग लेटरल एंट्री से दो साल के लिए कर लेते हैं तो वो नहीं मांगा गया है, थ्री ईयर डिप्लोमा मांगा गया है। यदि ये सब नहीं किए हैं तो उसके बाद से आप लोग को क्या क्या रहेगा तो और अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि two year diploma in engineering through lateral entry entry to second year after HSC approved by AICTE। मतलब कि टू ईयर डिप्लोमा कब लगेगा, जब आप लोग बारहवीं के बाद किए हैं तो आप लोग को अप्लाई कर सकते हैं। Candidate with diploma through lateral entry to second year second year diploma after tenth shall not be eligible. दसवीं के बाद से पॉलिटेक्निक किए हैं तो आप लोग का नहीं मान्य होगा, लेकिन बारहवीं के बाद से पॉलिटेक्निक किए हैं भले ही दो साल के लिए है लेटरल एंट्री से तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। आगे देख सकते हैं सैलरी के बारे में। सैलरी के बारे में इसमें बहुत अच्छा, इतना बेनिफिट अच्छा दिया जा रहा है कि आप पूछिए मत। देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर बताया गया कि साइंटिफिक असिस्टेंट सी safety supervisor अट्ठारह से पैंतीस आप लोग का एज रहना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आप लोग का वेतन मिलेगा सेवन पे मैट्रिक्स के अनुसार, मतलब सेवन सी पी सी के अनुसार आप लोग का मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं पे लेवल दिया गया है, चौवालीस हज़ार नौ सौ। Allowances as admissible from time to time, मतलब समय समय पर आप लोगों को क्या दिया जाएगा, अलाउंसेज भत्ते भी दिए जाएंगे, जैसे कि आप लोग बेनिफिट होता है वगैरह ये सब दिया जाएगा। मतलब चौवालीस हज़ार मान लीजिए एक तरह से पैंतालीस हज़ार दिया गया है, और उसके बाद से ऊपर से साठ पैंसठ तो आप लोगों का सैलरी आराम से पहुँच जाएगा। आप लोग कोई टेंशन नहीं लेना, सैलरी बहुत मस्त है, बस आप लोग इसमें सिलेक्शन लेने की जी जान लगा देना है। आगे देख सकते हैं बॉन्ड के बारे में। बॉन्ड इसमें बताया गया कि यहाँ पर देख सकते हैं the selected candidate for the post of stipend training category first and second will be required to execute the agreement service bond and indemnity bond and bank gratuity. यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को यहाँ पर बॉन्ड है, मतलब कि यहाँ पर जो कैटेगरी फर्स्ट कैटेगरी सेकंड से है, कैटेगरी फर्स्ट है तो आप लोग बॉन्ड कितने ईयर का रहेगा, four year and six month, साढ़े चार साल का रहेगा आफ्टर कंप्लीटिंग ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के बाद का साढ़े चार साल। तो इसमें धनराशि कितना दिया गया है, मतलब कि तीन लाख तीन हज़ार रुपये इतने का बॉन्ड रहेगा। उसके बाद से सेकेंड में देख सकते हैं प्रशिक्षण समाप्त करने के बाद पाँच वर्ष, मतलब जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद से पाँच साल के लिए रहेगा ट्रेनिंग कैटेगरी सेकेंड के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं दो लाख उन्यासी हज़ार रुपये आप लोग का इसमें बॉन्ड रहेगा, मतलब कि आप लोग का पाँच साल के लिए इसमें करना रहता है, देख सकते हैं। उससे पहले छोड़ते हैं तो इतना अमाउंट आप लोग को बॉन्ड में देना पड़ता है, यहाँ पर देख सकते हैं। आगे देख लेते हैं इसमें जो दिया गया कि आप लोग का जो पेपर होगा किस प्रकार से होगा सिलेक्शन प्रोसेस में। यहाँ पर देख सकते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट सी safety supervisor जितने कैंडिडेट अप्लाई किए हैं तो उनका पेपर देख सकते हैं। लिखित पेपर होगा, मतलब written examination plus personal interview. The written examination will be O M R based on the computer based test. ये आप लोग का ओ एम आर बेस्ड भी हो सकता है, कंप्यूटर बेस्ड भी हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों होने के चांसेज हैं, यहाँ पर मतलब बताया गया है। तो आप लोग का जब एडमिट कार्ड आएगा तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, तो टेंशन लेना कोई बात नहीं है, बस आप लोग तैयारी करना है। चलिए आगे देख लेते हैं। चलिए syllabus के बारे में जान लेते हैं। syllabus में आप लोग देख सकते हैं जो भी सेफ्टी सुपरवाइजर्स हैं तो उनका लिखित पेपर जो होगा या व्यक्तिगत इंटरव्यू होने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखित पेपर में रिटर्न एग्जामिनेशन दो घंटे का पेपर रहेगा, चार विकल्पों का क्वेश्चन आएगा, एक सौ बीस प्रश्न होंगे। और उसके बाद से यहाँ पर बताया गया आके देख सकते हैं क्या क्या सवाल रहेगा। भाग एक, भाग दो, दो भाग में रहेगा। तो भाग एक में इंग्लिश आप लोगों को जनरल अवेयरनेस और क्वांटिटी एप्टीट्यूड रहेगा। और भाग दो में आप देख सकते हैं रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन से, मतलब कि यहाँ बताया गया कि इंग्लिश से बीस प्रश्न, जागरूकता से आप लोग का यहाँ पर बीस प्रश्न रहेगा, करंट अफेयर्स जी के के वगैरह रहता, रहता है। और उसके बाद से मैथ से आप लोग देख सकते हैं बीस प्रश्न रहेगा और रेस्पेक्टिव डिसिप्लिन से देख सकते हैं साठ क्वेश्चन रहेगा। तो आप लोग का एक सौ बीस रहेगा टोटल क्वेश्चन। उसके बाद से बताया गया कि तीन नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, उसके बाद से एक नंबर काट लिया जाएगा, मतलब कि गलत करने पर। उसके बाद से बताया qualifying standard shall be follow, मतलब आप लोग का कम से कम आप लोग देख सकते हैं यू आर से हैं तो आप लोग का चालीस परसेंट मार्क्स आना ही चाहिए, यू आर या ई डब्ल्यू एस हैं तो, पी डब्ल्यू डी से हैं, S T S C O B C हैं तो कम से कम तीस परसेंट मार्क्स आना ही चाहिए।
उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया कि the candidate securing the lesser lesser marks lesser marks than the qualifying standard above will be screened out the personal interview. यदि तीस नंबर से कम नंबर आता है तो आप लोग पर्सनल तीस परसेंट से कम नंबर आता है तो पर्सनल इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाएगा। और वो यू आर और ई डब्ल्यू एस हैं तो चालीस परसेंट से नीचे आता है तो आप लोगों को नहीं बुलाया जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं इंटरव्यू में क्या क्या होने वाला है। इंटरव्यू में आप लोग देख सकते हैं बताया गया कि the candidate will be shortlisted in the each discipline personal interview. Ratio मतलब एक, एक रेशियो फाइव मतलब कि एक पोस्ट पर पाँच लोगों को बुलाया जाएगा। उसके बाद इन द ऑर्डर तो merit prepared after the written examination. जब पेपर हो जाता है तो आप लोग का एक सीट पर पाँच लोगों को बुलाया जाएगा, इस तरह से रहने वाला है। आगे देख सकते हैं बताया गया कि the personal interview will be hundred marks. Interview आप लोग सौ नंबर का रहने वाला है। उसके बाद से बताया गया कि यहाँ पर देख सकते हैं expanded list will be prepared by the giving weightage 50% marks obtained in the written examination, 50% marks obtained in the personal interview. पचास पचास परसेंट नंबर आप लोग को लिया जाएगा रिटन एग्जामिनेशन से और पचास परसेंट नंबर लिया जाएगा आप लोग का इंटरव्यू से। उसके बाद से मेरिट बनेगा, जो लोग सिलेक्ट होंगे फिर से मेरिट बनेगा, उसके बाद से आप लोग को बुलाया जाएगा सिलेक्शन के लिए। आगे देख सकते हैं बताया गया कि जब आप लोग का नंबर समान आ जाता है तो वो सब प्रोसेस बताया गया, जिनका एज अधिक रहता है उनको पहले रखा जाता है, इस तरह से रहता है उनका प्रोसेस। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं वेटिंग लिस्ट का भी प्रावधान इसमें दिया गया है, जैसे कि अब वेटिंग, अब वेटिंग लिस्ट आप लोगों को बताया गया। चलिए हम पढ़ के आपको बता देते हैं। जैसे कि इसमें दो तरह से बताया जा रहा है कि इसमें पहले नंबर पर बताया जा रहा है कि जो कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाते हैं लेकिन उनको दिया जाता है कि आप लोगों को दस दिन के अंदर ज्वाइनिंग कर लेना है, जब फाइनल लिस्ट आ जाता है तो, तो दस दिन के अंदर नहीं ज्वाइनिंग करते हैं तो उन लोगों का लिस्ट हटा दिया जाएगा, नाम हटा लिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। उसके बाद से दूसरे कैंडिडेट को बुला लिया जाएगा। यदि सेकेंड नंबर पे यदि आप लोग का नाम आ जाता है, यदि आप लोग ज्वाइनिंग कर लेते हैं, उसके बाद से एक साल कंप्लीट हो जाता है आप लोग का, उसके बाद से आप लोग का छोड़ आप लोग रिजाइन दे देते हैं, तो जो कैंडिडेट रिजाइन दे देगा तो उसके बाद से वो वेटिंग लिस्ट नहीं मान्य होगा, मतलब वेटिंग लिस्ट नहीं बनेगा, केवल आप लोग का स्टार्टिंग में बनेगा। जब दस दिन का मौका दिया जाएगा ज्वाइनिंग के लिए, उसी में जो छोड़ देंगे तो उनके जगह पर दूसरे कैंडिडेट को बुला लिया जाएगा। आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, यही जानकारी देना था आप लोगों को। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्त।